Hello everyone, welcome to the channel agricultural studies. मेरा नाम है दिवाकर खत्री और आज इस वीडियो के दौरान हम Fundamentals of Soil Science में SOIL PHYSICS के अंदर जो हमारा टॉपिक चल रहा है Soil Water, तो उसके अंदर indirect method of soil moisture determination के बारे में बात करने वाले हैं। इनडायरेक्ट मेथड्स क्यों? क्योंकि इस वीडियो से जो पहले का वीडियो है उसके अंदर हम डायरेक्ट मेथड्स के बारे में ऑलरेडी बात कर चुके हैं। डायरेक्ट मेथड के अंदर सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट और साथ में सबसे सिंपलेस्ट और साथ में सबसे एक्यूरेट है ना, इस तरह की टर्म्स हमने यूज़ करी थी। तो वो मेथड था Gravimetric method. तो Gravimetric method जिसे हमने Oven drying method भी कहा था। तो इस मेथड के अंदर प्रोसीजर क्या होता है और इससे रिलेटेड जो न्यूमेरिकल्स होते हैं उनके बारे में पिछले वीडियो में हमने बात करी है। तो आज का ये जो वीडियो है इसके दौरान हम इनडायरेक्ट मेथड्स के बारे में बात करने वाले हैं। तो इनडायरेक्ट मेथड्स का मतलब आपको समझ में आना चाहिए कि डायरेक्ट मेथड्स तो वो थे जिसके अंदर हमने सीधा ही सॉइल में से क्या निकाला, सॉइल मॉइस्चर के डिटर्मिनेशन किया, डायरेक्ट सॉइल मॉइस्चर का ही डिटर्मिनेशन किया। लेकिन इनडायरेक्ट मेथड्स वो मेथड्स हैं जिनके अंदर हम सॉइल की किसी ऐसी प्रॉपर्टी को मेजर करेंगे, सॉइल की किसी ऐसी प्रॉपर्टी को जज करेंगे जो कि हमें किसकी तरफ लेके जाए, Soil Water की तरफ लेके जाए। कहने का मतलब ये हुआ हम इनडायरेक्टली क्या करने वाले हैं, Soil Water का मेजरमेंट करने वाले हैं। ओके, तो इसके अंदर सबसे जो पहली टेक्निक्स है उन्हें हम कहते हैं Nuclear techniques. Nuclear techniques यानी जिसके अंदर हम देखते हैं एटॉमिक न्यूक्लियाइज वगैरह इन्वॉल्व होते हैं। एटम्स के अंदर जैसे कि हम बात करें न्यूट्रॉन है जो, वो न्यूट्रॉन अगर टूट के अगर हम देख रहे हैं कुछ हमारे लिए यूज़फुल इंफॉर्मेशन निकाल के दे रहा है अभी, तो फिर अगर वो इन्फॉर्मेशन अगर हमें Soil Water की तरफ लेके जा रही है तो उस मेथड को हम क्या कहेंगे, एक तरह से न्यूक्लियर टेक्निक का हिस्सा कहेंगे, और जो कि है क्या वास्तव में इनडायरेक्ट मेथड है। ओके, तो सबसे पहले हम ये समझ रहे हैं कि न्यूक्लियर टेक्निक्स के अंदर दो मेथड्स हमें पढ़ने होते हैं, जिसमें सबसे पहला मेथड जो है वो है Neutron scattering method. क्या है? Neutron scattering method. और साथ में जो नेक्स्ट हम देख रहे हैं मेथड है वो है gamma ray attenuation method. Gamma ray attenuation method. तो ये दोनों ही जो मेथड हैं इनके बारे में इस वीडियो के दौरान हम अच्छे से बात करने वाले हैं। इस वीडियो का जो नेक्स्ट वीडियो है उसके दौरान हम बात करने वाले हैं इनडायरेक्ट मेथड्स के अंदर ही जो बचे हुए मेथड्स हैं, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट मेथड जो है वो है टीडीआर मेथड। टीडीआर जिसे हम कहते हैं टाइम डोमेन रिफ्लेक्टोमेट्री। तो इस मेथड के बारे में हम अगले वीडियो में हम बात करेंगे और साथ में हम ये भी जानेंगे कि और जो बचे हुए मेथड्स हैं इनडायरेक्ट मेथड के अंदर, जैसे कि हम देखते हैं टेंशियोमीटर का इस्तेमाल करना, जिप्सम ब्लॉक का इस्तेमाल करना, तो ये जो मेथड्स हैं उनके बारे में भी नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम बात करेंगे। तो आज सबसे पहले अगर हम बात करें कि ये Neutron scattering method क्या है, Neutron scattering method, इसके अंदर जो हम इंस्ट्रूमेंट काम में लेते हैं उस इंस्ट्रूमेंट को हम क्या कहेंगे, Neutron moisture meter. क्या कहेंगे? Neutron moisture meter. अब जैसा कि नाम ही बता रहा है न्यूट्रॉन, यानी इस हम देखेंगे कि मेथड के अंदर न्यूट्रॉन कहीं ना कहीं इन्वॉल्व है। न्यूट्रॉन क्या होते हैं आप भी जानते हैं कि एटम के अंदर जो अंदर सेंटर में न्यूक्लियस है उस न्यूक्लियस के अंदर दो तरह के लोग बैठे हैं, एक है न्यूट्रॉन और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं प्रोटॉन्स। तो ये जो न्यूट्रॉन्स हैं अगर हम देखते हैं किसी पार्टिकल में से बाहर आ जाएँ तो हमारे लिए यूज़फुल हो सकते हैं। कैसे? तो हम देख रहे हैं क्या कौन से पार्टिकल्स में ये बाहर आ सकते हैं। तो हमें पता होना चाहिए कि हमें यहाँ इस्तेमाल करने होते हैं radio active elements. Radio active elements जो कहीं ना कहीं रेडियो एक्टिव रिएक्शंस के थ्रू टूटते रहते हैं, तो उनमें से कहीं ना कहीं हम देखेंगे न्यूट्रॉन्स वगैरह हमें निकालने हैं या हमें चाहिए। तो इसके अंदर ये जो सेटअप है उसे पहले समझ लेते हैं, उसके बाद ये रिएक्शन किस तरह से काम करती है, मेथड कैसे आगे प्रोसीड होता है, उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि ये इस तरह से कुछ दिखने वाला इंस्ट्रूमेंट है जिसके ऊपर की तरफ हम देखते हैं डाटा एक्विजिशन सिस्टम है, जो कि डाटा हम नीचे मिलने वाला है हमें, उसके बारे में डिटेल देगा। इसके नीचे एक प्रॉब होता है। प्रॉब मतलब एक ऐसा हिस्सा जो ज़मीन के अंदर हम गाड़ेंगे, यानी ज़मीन के अंदर उसे धसाएंगे। तो ये सॉइल के अंदर यानी इसे अंदर गाड़ा गया है। हम देखते हैं यहाँ दो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो हमें अच्छे से याद होनी चाहिए। एग्जामिनेशन में डायरेक्ट इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है। क्या है वो डायरेक्ट क्वेश्चंस? तो हम देखते हैं सबसे पहली चीज़ हमें ये पता होनी चाहिए, यहाँ इस्तेमाल किया जाता है न्यूट्रॉन सोर्स का, क्योंकि आप जैसा समझ रहे हैं कि ये Neutron scattering method है तो हमें न्यूट्रॉन का एक सोर्स चाहिए जिसमें से न्यूट्रॉन्स निकल सकें। तो न्यूट्रॉन के सोर्स के अंदर दो चीज़ें काम में ली जाती हैं। पहला हम देख रहे हैं एमरेसियम नाम का रेडियो एक्टिव एलिमेंट, ए एम मतलब एमरेसियम है, और साथ में हम देख रहे हैं बी ई यानी हम देख रहे हैं बेरिलियम। जो बेरिलियम है ये है स्टेबल एलिमेंट। तो एमरेसियम और बेरिलियम जो है वो दोनों ही क्या है वास्तव में न्यूट्रॉन के सोर्स हैं। तो आप इसे ज़रूर याद रखिएगा। उसमें से भी जो बेरिलियम है वो वास्तव में स्टेबल एलिमेंट है, जबकि अगर हम कहें एमरेसियम जो है वो रेडियो एक्टिव एलिमेंट है। ओके, कैसे काम करेंगे अभी दो मिनट में बात करने वाले हैं हम। उसके बाद दूसरी चीज़ जो हमें बहुत इंपॉर्टेंट याद रखनी है वो है इसी के ऊपर, इसी के बिहाइंड हम देख सकते हैं, यानी न्यूट्रॉन सोर्स के पीछे ही एक चीज़ और लगी है जिसे हम कहते हैं डिटेक्टर। क्या कहते हैं? डिटेक्टर, यानी कुछ डिटेक्ट करेगा। कुछ डिटेक्ट क्या करेगा तो हम देख सकते हैं इसमें से जो न्यूट्रॉन्स निकलेंगे उन्हें डिटेक्ट करेगा। कितने न्यूट्रॉन्स निकले, जो कितने हैं वो प्रोसीजर अभी समझेंगे हम, तो उस दौरान हमें समझ आएगा कि डिटेक्टर कुछ डिटेक्ट करेगा। इस डिटेक्टर में कौन सी गैस है उसे आप ज़रूर याद रखें। तो बोरॉन ट्राइफ्लोराइड, क्या है? बोरॉन ट्राइफ्लोराइड बी एफ थ्री, इसे ज़रूर याद रखिएगा। तो ये जो डायग्राम है इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट बात एमरेशियम, बेरिलियम और बी एफ थ्री है। ये क्या क्या है इन्हें भी आप ज़रूर याद रखें कि एमरेशियम और बेरिलियम न्यूट्रॉन सोर्स हैं, जबकि बी एफ थ्री क्या है, एक डिटेक्टर है। क्लियरिटी है। अब हम देखते हैं कि ये जो एमरेशियम होता है, है ना, उसे मैंने इस तरह से रिप्रेजेंट करने की कोशिश करी है। अगर ये रिएक्शंस आपको इस तरह से वर्टिकल रूप में समझ ना आए तो मेरी कोशिश है स्क्रीन के ऊपर आपके सामने एक जनरल फॉर्म जो होता है रिएक्शंस को रिप्रेजेंट करने का, उस रूप में भी आप उसे समझ सकते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें जो एमरेशियम है वो एमरेशियम 95 ए एम 241 इस तरह से हम कहते हैं। 95 यहाँ इसका एटॉमिक नंबर होता है, 241 इसका एटॉमिक मास होता है। ये जनरल साइंस आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ रखी होगी। तो हम देखते हैं ये एमरेशियम जो है वो टूटता है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, किसमें टूटेगा? तो हम देखते हैं एनपी का मतलब है नेपच्यूनियम, नेपच्यूनियम एनपी होता है, और हम देखते हैं इसका एटॉमिक नंबर जो है वो है 93 और एटॉमिक मास जो है वो टू हम देखते हैं 37 है। कितना है? 237।
अब नेपच्यूनियम के साथ भी हम देखते हैं अल्फा पार्टिकल्स निकलते हैं, तो ये अल्फा पार्टिकल्स न्यूट्रॉन नहीं है, अभी कुछ हमें देखना है बाकी है कि ये जो अल्फा पार्टिकल हैं ये वास्तव में जो हमारा स्टेबल एलिमेंट था वो स्टेबल एलिमेंट जो वास्तव में पड़े पड़े ख़त्म नहीं होता है ना, रेडियो एक्टिव एलिमेंट जो खत्म होने लगेगा जैसे कि एमरीसियम, लेकिन एक स्टेबल एलिमेंट जैसे हम कह रहे हैं बेरिलियम, वो बेरिलियम के साथ में ये अल्फा पार्टिकल्स क्या करेंगे, रिएक्शन करेंगे। तो दो चीज़ें हमने रख रखी थी, एक सोर्स जिसमें से अल्फा पार्टिकल्स निकल रहे हैं और दूसरा हम देख रहे हैं बेरिलियम जिससे हम टक्कर देख रहे हैं न्यूक्लियर रिएक्शन के रूप में। अभी न्यूक्लियर रिएक्शन कैसे होगी, तो हम देखते हैं ये दोनों आपस में रिएक्ट करेंगे तो एक तो बनेगा सिक्स कार्बन ट्वेल्व यानी कार्बन का एक एलिमेंट निकलेगा, साथ में हमारे पास कुछ न्यूट्रॉन्स निकलेंगे। क्या निकलेंगे, न्यूट्रॉन्स निकलेंगे, आप इसे ज़रूर याद रखिएगा। अब ये जो न्यूट्रॉन्स हैं इसके अंदर हम देख रहे हैं जीरो एन वन, तो इसका एटॉमिक नंबर कुछ नहीं है लेकिन इसका एटॉमिक मास वन है। तो ये जो न्यूट्रॉन्स होते हैं इन्हीं के बराबर कोई ऐसे एलिमेंट्स आप बता सकते हैं जो कि सेम एटॉमिक वेट रखते हों या एटॉमिक मास रखते हों। तो आपको पता होना चाहिए हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के एटम के अंदर आपको पता होना चाहिए कि उसका जो सेंटर कोर यानी न्यूक्लियस है उसके अंदर सिर्फ एक प्रोटॉन ही होता है, उसके अंदर सिर्फ एक प्रोटॉन ही होता है, न्यूट्रॉन नहीं होता है। तो हम देखते हैं लगभग हम देखते हैं हाइड्रोजन का जो आयन होगा यानी H प्लस होगा, H प्लस के अंदर हम देख रहे हैं वो लगभग उसका वेट सेम होगा इन न्यूट्रॉन्स के, समझ आ रही है। और साथ में ये जो न्यूट्रॉन निकले हैं अल्फा पार्टिकल की बेरिलियम के साथ रिएक्शन से, वो काफ़ी फास्ट हैं, मतलब फास्ट मूविंग है, तो इन्हें हमने फास्ट न्यूट्रॉन्स कहा है। ओके, अब ये जो फास्ट न्यूट्रॉन्स हैं वो वास्तव में टक्कर करेंगे किन के साथ, जो इन्हीं के जैसे सेम वेट रखते हैं। इन्हीं के जैसा सेम वेट कौन रखते हैं, आपको मैंने अभी बताया H प्लस आयंस। तो उन H प्लस आयंस के साथ ये क्या करते हैं, कोलिजन यानी इलास्टिक कोलिजन करते हैं। इलास्टिक कोलिजन यानी अपनी सारी एनर्जी हम देखते हैं कहीं ना कहीं उनसे टकराने में, इनकी टक्कर के अंदर इनका एनर्जी का लॉस होगा। एनर्जी का लॉस होगा तो आपको ये समझ में आना चाहिए कि ये जो फास्ट न्यूट्रॉन्स हैं वो स्लो हो जाएंगे, ठीक है। और फास्ट न्यूट्रॉन का स्लो हो जाने का ये जो प्रोसेस है इसे हम कहते हैं थर्मलाइजेशन। क्या कहते हैं, थर्मलाइजेशन। और जबकि इस तरह के न्यूट्रॉन जो कि टक्कर करने के बाद, किससे टक्कर करने के बाद, H प्लस आयंस के साथ टक्कर करने के बाद स्लो डाउन हो चुके हैं, उन स्लो डाउन हुए न्यूट्रॉन्स को हम कहते हैं थर्मल न्यूट्रॉन्स। क्या कहते हैं, थर्मल न्यूट्रॉन। और इस थर्मल न्यूट्रॉन्स के बनने के प्रोसेस को हम क्या कह सकते हैं, थर्मलाइजेशन कह सकते हैं। ओके, तो हमने यहीं लिखा है कि ये undergo elastic collision with hydrogen nuclei. In hydrogen nuclei के टक्कर होने से न्यूट्रॉन्स लॉस एनर्जी, न्यूट्रॉन्स ये फास्ट न्यूट्रॉन्स की एनर्जी लॉस होता है, ये स्लो होते हैं। स्लो होने के बाद हम देखते हैं थर्मल न्यूट्रॉन्स बनते हैं और स्लो डाउन हुए न्यूट्रॉन्स को हम थर्मल न्यूट्रॉन्स भी कहते हैं। तो ये जो थर्मल न्यूट्रॉन्स हैं इनका क्या होगा, तो हम देख रहे हैं ये जो थर्मल न्यूट्रॉन्स हैं ये वास्तव में डिटेक्ट किए जाएंगे डिटेक्टर से। कैसे, तो हम ये देख रहे हैं ये जो मैंने ब्लैक डॉट लगाते हुए इसे रिलेट किया है डिटेक्टर के साथ, है ना। तो आप इसे समझिए कि मेरे पास जगह कम थी तो इसलिए मैंने यहाँ थर्मल न्यूट्रॉन्स को बताया है जो रिएक्ट कर रहे हैं डिटेक्टर के साथ। डिटेक्टर के साथ रिएक्ट करने के बाद हम देख रहे हैं कि ये डिटेक्टर के अंदर कैसे रिएक्ट करेंगे, तो वहाँ हम देख रहे हैं बी एफ थ्री यानी बोरॉन है। तो ये बोरॉन जो है वो वास्तव में रिएक्शन करेगा न्यूट्रॉन के साथ और वहाँ पे फिर से अल्फा पार्टिकल्स बनेंगे।
और वो वहाँ पे फिर से जब अल्फा पार्टिकल्स बनेंगे तो वो सॉइल के अंदर आयोनाइजेशन क्रिएट करते हैं और आयोनाइजेशन क्रिएट करने के बाद हम देख सकते हैं उसके अंदर हम जो पल्सेस, इलेक्ट्रिकल पल्सेस वगैरह क्रिएट होंगे तो उन्हें हम देखते हैं जज किया जाएगा कैलिब्रेशन ग्राफ के साथ। कैलिब्रेशन ग्राफ के साथ कंपैरिजन करते हुए हमें समझ में आएगा कि इसके अंदर number of H plus ions कितने ज़्यादा थे। क्योंकि आपको ये बात समझ में आनी चाहिए कि यहाँ हमने जो जाना, जो थर्मल न्यूट्रॉन जितने ज़्यादा होंगे, मतलब ये हुआ कि उन्होंने कोलिजन उतना ही ज़्यादा किया है H प्लस आयंस के साथ। तो हम यहाँ ये समझेंगे कि नंबर ऑफ थर्मल न्यूट्रॉन्स जितने ज़्यादा होंगे मतलब सॉइल में H प्लस आयंस उतने ही ज़्यादा हैं, और H प्लस आयन जितने ज़्यादा हैं मतलब हम ये समझ सकते हैं सॉइल के अंदर वाटर भी उतना ही ज़्यादा है। तो इस तरह से ये प्रोसेस होता है, इस तरह से इसका प्रिंसिपल आपको समझ में आना चाहिए Neutron scattering method का। साथ में इसका जो वर्किंग प्रोसेस है वो भी मैंने कोशिश करी आपको समझाने की। आई होप ये आपको समझ में आया होगा। ओके, तो इस तरह से हमने जाना सबसे पहली न्यूक्लियर टेक्निक को जो कि है Neutron scattering method. अब इसकी नेक्स्ट जो टेक्निक है वो है Gamma Ray attenuation method. ये क्या होता है, साथ में इसकी वर्किंग प्रोसेस कैसा होता है, इसे भी अभी हम जानेंगे। साथ ही मैं अगेन मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस वीडियो से पहले के वीडियोस में हम Fundamentals of Soil Science के अंदर SOIL PHYSICS के बारे में बात कर ही रहे हैं, लेकिन इससे पहले हम पीडोलॉजी के काफ़ी सारे टॉपिक्स ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। अगर इस वीडियो से पहले के वीडियोज़ आपने नहीं देखे हैं तो उनके लिंक ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं, आप चाहें तो उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए अब दूसरे मेथड के बारे में बात करते हैं जो कि है Gamma Ray attenuation method. पहले तो एटेन्यूएशन का मतलब आपको पता होना चाहिए। एटेन्यूएशन का मतलब ये है कि कमी आ जाना या रिड्यूस हो जाना। मतलब अगर हम गामा रेज को अगर सॉइल के अंदर छोड़ेंगे तो उसके अंदर कमी कितनी आ रही है। मतलब यहाँ एक हमने चीज़ लगा रखी है सोर्स के रूप में जो हम आ, देख रहे हैं अल्टीमेटली गामा रेज को छोड़ रहा है, जबकि दूसरी ओर हमने सॉइल के क्या लगा रखा है, डिटेक्टर लगा रखा है कि छोड़ी कुछ रेज थी, हमने गामा रेज छोड़ी थी, वो उसकी इंटेंसिटी में कितनी कमी आ गई, कितना हम देख रहे हैं एटेन्यूएशन हो गया उसका, कितनी कमी आ गई अल्टीमेटली, उसके बिहाफ पे हम समझेंगे कि Soil Water कितना है उसके अंदर। अगर कमी ज़्यादा आ रही है तो मतलब सॉइल के अंदर वाटर ज़्यादा है, कमी कम आ रही है तो मतलब सॉइल के अंदर वाटर कम है। ओके, तो मेन कॉन्सेप्ट क्या है वो समझ आ गया होगा आप, आपको कि Gamma Ray attenuation method का कॉन्सेप्ट क्या है, है ना। अब हम देखते हैं कि ये इसको वन बाय वन अगर देखें तो सबसे पहली चीज़ देखते हैं कि इंस्ट्रूमेंट जो काम में लिया जाता है उसे कहते हैं गामा रे स्कैनर या गामा रे एपरेटस वर्ड भी यूज़ किया जाता है, तो उसे भी याद रख सकते हैं। तो गामा रे एपरेटस इसे काम में लिया जाता है और it consist two aluminium access tubes. तो इसमें दो हम देखते हैं ट्यूब्स लगे होते हैं, जैसे कि मैं बता रहा था कि एक ट्यूब यहाँ मान लीजिए, एक ट्यूब यहाँ सपोज कर लीजिए, इमेजिन कीजिए दिमाग में कि एक ट्यूब यहाँ है, एक ट्यूब यहाँ है, इन दोनों कुछ ट्यूब्स को हमने सॉइल के अंदर डाला है। अब इस एक ट्यूब के अंदर हम देख रहे हैं एक सोर्स है जिसके अंदर से एलिमेंट्स निकलेंगे, गामा रेज निकलेंगे। तो गामा रेज किस में से निकल सकती हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट होगा एक एक्सेस ट्यूब के अंदर, जिसे हम कह रहे हैं सीजियम सीजियम। सीजियम 137 लिखा है तो सीजियम, तो ये सीजियम जो है क्या करेगा, रेडियो एक्टिव एलिमेंट के रूप में गामा रेज को प्रोड्यूस कर सकता है। तो इधर वाली ट्यूब से क्या निकल रही हैं, अल्टीमेटली गामा रेज निकल रही हैं, जबकि दूसरी जो ट्यूब थी उसमें डिटेक्टर लगाना पड़ेगा जो डिटेक्ट करे। तो ये डिटेक्टर जो है उसके अंदर हम देखते हैं thallium activated sodium iodide, thallium से एक्टिवेटेड होगा सोडियम आयोडाइड के क्रिस्टल। तो ये क्रिस्टल्स जो है अल्टीमेटली गामा रेज को रिसीव करेंगे और ये हमारे लिए हम जो देख रहे हैं सोडियम आयोडाइड की क्रिस्टल्स वगैरह जो है ये हमारे लिए क्या है, एक तरह से हम देख रहे हैं डिटेक्टर का काम कर रहे हैं। तो ये डिटेक्टर का काम कर रहे हैं, तो are use as the detector. Okay, और आगे का कॉन्सेप्ट आपको समझ आ ही गया कि when a narrow beam of gamma rays, gamma radiation की जो रेज हम देखते हैं छोड़ी जाएंगी। गामा रेज क्या होती हैं ये तो आप जानते ही हैं कि लाइट के अंदर हम स्पेक्ट्रम जो देखते हैं, अलग अलग स्पेक्ट्रम्स बनते हैं, वेव्स बनती हैं, तो उनमें सबसे जो छोटी वेवलेंथ वाली हैं, जिनकी वेवलेंथ सबसे कम है, वेवलेंथ सबसे कम है और एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है इनके अंदर, तो आपको ये पता होना चाहिए सबसे कम वेवलेंथ वाली अगर कोई रेज है तो वो गामा रेज है। उन गामा रेज को हम क्या कर रहे हैं, नैरो बीम के रूप में सॉइल के अंदर छोड़ रहे हैं। In is passed through the soil, rays get attenuated, rays attenuated यानी कम हो जाएंगी, उनकी इंटेंसिटी में कमी आएगी कुछ। क्यों, डिटेक्टर हमें डिटेक्ट करके बताएगा कि आपने छोड़ी तो इतनी थी लेकिन कमी इतनी आ रही है, है ना, depending upon the thickness of the soil mass, कि सॉइल मास कितना ज़्यादा है इस बात पे डिपेंड करेगा। आप ये समझ सकते हैं कि सॉइल मास अगर हम ज़्यादा कंसिडर करेंगे, एक एल्यूमिनियम ट्यूब इतनी दूर, एक दूसरी ट्यूब, तो कमी ज़्यादा आएगी, और पास पास लगाई है तो रेस के अंदर कमी कम आएगी। तो कहने का मतलब ये चीज़ समझ सकते हैं। दूसरी बल्क डेंसिटी भी डिपेंडेंट है, बल्क डेंसिटी क्या होती है और इसके बारे में हम ऑलरेडी पिछले वीडियोज़ में अच्छे से बात कर चुके हैं। बल्क डेंसिटी हमने देखा था कि सॉइल मास अपॉन में volume of the complete soil, जिसके अंदर सॉइल पोर्स भी आते हैं। तो अगर हम देखते हैं बल्क डेंसिटी हाई है तो उसके अंदर मतलब हम देख सकते हैं वो एक तरह से कॉम्पैक्टेड सॉइल है। बल्क डेंसिटी हाई होने का मतलब क्या हो गया कि उसमें वॉल्यूम कम है, सॉइल पोर्स वगैरह कम है, तो मतलब कॉम्पैक्टेड से सॉइल है। तो अब जितनी ज़्यादा हाई बल्क डेंसिटी होगी तो सोचिए एटेन्यूएशन उतना ही ज़्यादा होगा, यानी रेज के अंदर कमी उतनी ही ज़्यादा आएगी। And the water content of the soil, of course water content, water content भी अफेक्ट करेगा किसको, हम देख रहे हैं आ, हमारी, हम देखते हैं रेज, गामा रेज को। तो कहने का मतलब ये हो गया कि आपको ये समझ में आना चाहिए कि इस तरह से हम इनडायरेक्टली वाटर कंटेंट को निकालते हैं। अब ये जितनी कमी आई है उसके बिहाफ पे हम कैलकुलेशंस करते हैं और उनको हम देख सकते हैं कर्व्स वगैरह पे समझने की कोशिश करेंगे और उससे क्या पता चलेगा हमें कि सॉइल के अंदर वाटर कंटेंट कितना है। ओके, और साथ में एक चीज़ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपसे एग्जाम में पूछा जाता है वो ये है कि this method is based on the Beer's law. Beer's Lambert law भी कहा जाता है। इसके ऊपर ऑलरेडी यूट्यूब पे कई सारे वीडियोस अवेलेबल हैं। बीर्स लॉ क्या होता है वो कंप्लीट एक्सप्लेनेशन तो मैं आपको नहीं दे पाऊंगा अभी, लेकिन एक छोटा सा आइडिया ले सकते हैं हम। ये बीर्स लॉ क्या कहता है कि the intensity of the transmitted light decreases, the intensity of transmitted light, जो हमने ट्रांसमिट की है लाइट किसी एक, हम देख रहे हैं मीडियम के अंदर से, एक मीडियम से हमने एक लाइट को ट्रांसमिट जब करेंगे तब ये जो ट्रांसमिट होगी लाइट तो हम कहेंगे डिक्रीजेस exponentially, मतलब इस लाइट की इंटेंसिटी कम होगी, डिक्रीज होगी as the concentration of the absorbing substance increases. कि अगर ये जो सब्सटेंस या मीडियम आपने जो बीच में रख रखा था उसकी कंसंट्रेशन जैसे जैसे जितनी ज़्यादा होगी उसकी इंटेंसिटी में उतनी ही एक्सपोनेंशियली कमी आएगी। तो एक इन्वर्स रिलेशन बता रहा है हमारे को बीर्स लॉ कि कंसंट्रेशन जितना ज़्यादा होगा इंटेंसिटी उतनी ही कम होगी। ओके, तो ये बीर्स लैम्बर्ट लॉ जो है कंप्लीट एक मैं कह रहा हूँ आपको अगेन कि बड़ा सा टॉपिक है जिसके बारे में हमने एक छोटा सा आइडिया लिया है इस टॉपिक से रिलेट करने के लिए। तो ये जो बीर्स लैम्बर्ट लॉ जो है वो रिलेटेड है किससे, हम देख रहे हैं Gamma Ray attenuation method से। ओके, तो इस तरह से हमने जाना इनडायरेक्ट मेथड्स के अंदर दो मेन मेथड के बारे में, जिसमें से पहला मेथड था Neutron scattering method. ओके, एक मिनट, Neutron scattering method के अंदर एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस भी पूछे जाते हैं। एडवांटेजेस फ़ायदा क्या है आप समझ सकते हैं, या फ़ायदा अगर आपसे Gamma Ray attenuation का भी पूछें तो एक चीज़ तो आपको ये समझ में आनी चाहिए कि ये बहुत रैपिड मेथड्स हैं, यानी बहुत फास्ट होते हैं, रिजल्ट्स हमें जल्दी मिलेंगे। दूसरी बात, ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव नहीं है, यानी नॉन डिस्ट्रक्टिव कहा जाता है इन्हें कि सॉइल को ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करना पड़ता, तो नॉन डिस्ट्रक्टिव है। तीसरी बात हमें ये भी समझ में आनी चाहिए कि लेस लेबरस है, यानी ज़्यादा लेबर्स की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह से कुछ एडवांटेजेस आपको पता होने चाहिए। और डिसएडवांटेजेस आप जानते ही हैं क्या होते हैं कि भाई महंगे बहुत होते हैं, हाँ एक्सपेंसिव बहुत हैं ये। हम देख सकते हैं इस तरह के इंस्ट्रूमेंट्स को लेके आना खेत के ऊपर, ये हमारे लिए प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं हो पाता। और दूसरी बात हम देख सकते हैं कि ये जो हम देख रहे हैं मेथड्स हैं उसके अंदर मिनिमम हमें पंद्रह सेंटीमीटर की सॉइल की ज़रूरत पड़ती है। पंद्रह सेंटीमीटर की सॉइल कम से कम हो, उसके बाद ही हम इस तरह का मेथड कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए आप ये समझें कि जैसे Neutron scattering method जो था, अगर पंद्रह सेंटीमीटर से कम डेप्थ के अंदर अगर वो मेथड अप्लाई करेंगे तो वो न्यूट्रॉन्स जो है एटमॉस्फेयर में पास हो सकते हैं, है ना। तो कहने का मतलब ये हुआ फिर रिजल्ट्स हमें ढंग से नहीं मिलेंगे। तो ये आपको बात समझ में आनी चाहिए कि ये एक डेप्थ पर पर्टिकुलर काम करते हैं, तो ये एक डिसएडवांटेज के रूप में भी समझा जाता है। तो ये इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस जो थे बचे गए थे वो भी मैंने आपको बता दिए। और साथ में इस कंटेंट का जो भी मटेरियल है, मेरी कोशिश है उसकी एक Pdf फॉर्म नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हो, आप उसे डाउनलोड करके आराम से पढ़ सकते हैं। ओके, तो ये था हमारा आज का वीडियो। और, और हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को आप लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। और साथ में इसी तरह के वीडियोज़ के लिए जुड़े रहिएगा AGRICULTURAL STUDIES से।